हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola G thirty Android mobile phone में आप जो है ring vibration setting को आप जो है इनेबल कैसे कर सकते हैं और ये ring vibration setting जो है इनेबल करने के बाद कैसे काम करेगी ये सेटिंग, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके बाद आपको सेटिंग पेज में नीचे की साइड में आना है। यहाँ पर आपको एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन मिलेगा, इसे सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको एक्सेसिबिलिटी के इस पेज में नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको जो है वाइब्रेशन एंड हैप्टिक स्ट्रेंथ का ये ऑप्शन मिलेगा, इसे सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। अब आपको नेक्स्ट पेज में रिंग वाइब्रेशन का ये ऑप्शन मिल जाएगा, इसे सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर रिंग वाइब्रेशन के इस पेज में आपका ये पहले से ऑफ के सर्कल पे टिक मार्क लगा हुआ होगा। आपको करना क्या है कि इसे ऑन के सर्कल पे टिक मार्क लगा लेना है इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपकी ring vibration setting आपकी इनेबल हो जाती है। अब ये सेटिंग जो है इनेबल होने के बाद काम कैसे करती है ये मैं आपको बता देता हूँ। जब भी आपके मोबाइल फ़ोन पे कोई भी इनकमिंग कॉल आएगा, ठीक है, तो आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो वाइब्रेट करेगा, ठीक है। जितनी देर तक आपका मोबाइल फ़ोन जो है रिंग करेगा उतनी देर तक आपका मोबाइल फ़ोन जो है वाइब्रेट करेगा, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है ring vibration setting enable करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करती है आपके Motorola G thirty Android mobile phone में। अब मैं आपको जो है सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका भी बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में। आपको करना क्या है कि मोबाइल का सेटिंग पेज ओपन करना है और सबसे ऊपर आपको जो है ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, सर्च सेटिंग, इसे सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है रिंग वाइब्रेशन, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है वो आपको यहाँ पर टाइप कर देना है, रिंग वाइब्रेशन, इस तरीके से। तो नीचे की साइड ये ऑप्शन शो हो जाएगा रिंग वाइब्रेशन का, ठीक है। जब ये नीचे की साइड ऑप्शन शो हो जाएगा तो इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो इससे होगा क्या कि आपका मोबाइल फ़ोन आपको जो है इस सेटिंग में डायरेक्ट लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को जो है हाईलाइट करके दिखाता है, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका बताया है ring vibration setting को ढूंढने का आपके Motorola G thirty Android mobile phone में, ठीक है।